प्रस्ताव करता हूँ कि दिल्ली राश्ट्री राजदानी राजचेत्र सासन अधिनियम 1991 का और संसोधन करने वाले विद्यक को पुड़ा अस्थापित करने की अनमती दी जाए आप शीटों वे बेठें आप चर्चा करना चाते हैं बिठाए हाउस ओडर माने दो हाउस ओडर माने दो अरे ऐसे सदा नहीं है माने सदा प्रिच आप इसी विशे पर बात करेंगे प्रिच आप असदा दीजी बेठें सीट पे आप जब बोलेंगे जब सबंसीट वे बेठेंगे आप I rise to oppose the introduction of the Bill under the nomenclature the Government of National Capital Treaty of Delhi Amendment Bill 2023 under Rule 72 of Rules of Procedures and Conduct of Business as the Bill vindicates the outrageous infringement of this government upon the territory of the स्टेट्स, इस डिजाइन अप डिगिंग आप ए ग्रेवियार्ड, ग्रेवियार्ड फॉर कोपरेटिव प्रडरिलिजम, सैर, यह बिधायक नीरबाची दिल्ली बिधान सभा से सेवा उसे संबंधित, मामलों को कानून बनाने की सक्ति को बापस ले लेता है, बड़ संकेप पर चार बिंदू पर बात करना चाहते हैं, संग्विधान की सातनी अनुसुची के ताहित सेवा ये राज्यों का बिशाय है, इसलिए एन्सिटी बिधान सभा को एन्सिटी की सेवा उसे सम्मधित, सभी बिशाय पर बिना किसी गतिरोत अर्चन के कानून परित करने का अध कानून बनाने की सक्ति पदान करता है, इससे संग डार की अपने खक करने और ऊच्छतम लारेक इन्दी करने में केंध्य सरकार की दिश्टी कंशिच अउनको बारे में गंभीर प्रश्ना उठता है, इसस वड़क का उद्देश से उच्छतम नियायला की फासले से जयदा स आप बोलना जब बिल पर डिवेट हो तो आप जितनी देर कहेंगे आपको प्रयाप मोका देंगे आप अभी विशे क्या है कि विधाई पावर है नहीं यह विशे ना आप विद्वान है ना हां बोले आप आप बोलेंगे आपको प्रयाप बाता है सर यह चार संकिप चार बिंदु पर एक बिंदु आप पता है यह दूबरा पर पर ना पर पर जाए इस बिदाक का उद्देश सर उच्चतम और नयाला की फसले से जता स्थापी दिल्ली सरकर की अधिकार और उसकी सतंतता को काम करना है उच्चतम और नयाला की फसले को बदलने की कोशिश कर और दिल्ली सरकर के मामलों में हस्तक केपकर केंदे सरकर संगबाद के उस महत्तों को कमजोर करना चाती है जो हमारी मजबूत और कार्जा तक लोक्तन तक लिए आबश्चक है तीन नंबर से आप बिदाया करें दद को सब्सक्राइब करने के लिए बोल दिए हम मरिट पर चर्चा करने के लिए हम तुरंत तयार है एंके प्रेम चंदन जी एस आपका विशे आप तो इस विशे बहुत है है कि लाए ऐफ लूंग ड्री ब्चाका विए अधिकार कभी श्रक्त करता है या चया और संसरकार संब्सस्थ संब्सकृन्धों को सरोकार लोड़ और दीकर को विश्टर करता है थैन्ग उप लेरे मिएशा इन सदन की नियम प्रक्रिया ताके सबस्क्राइब आप निए नहीं मानने ये मानने आप नेता है मैं प्रयाप्त समय प्रयाप्त औस और आपको प्रयाप्त समय दूँगा जब बीटेल चर्चा होगी कोई दिकत नेकिन सदन नीमों प्रक्रियाओ के तरहत है जिस विशे पर आपती करना चाहते हैं उस विशे पर आपती बोलें तरहता बोलें sir rule 72 two of the rules of procedure and conductor business in locks of a I am questioning the legislative competence of the government in having the legislation of the bill number one sorry it is against the principles of federalism which is being envisaged by the constitution of India so federalism is on of the basic features of the Indian constitution an elected government state of Delhi it is not having the administrative and legislative control over the bureaucrats means the government has there is no meaning in having the government of Delhi that is why I am saying that it is absolutely taking away sir taking away the administrative and legislative control by the bureaucrats and the political bureau sorry the political leadership and the electric sir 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 please second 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 2023 government of NCT Delhi versus Union of India so let me let me read the Supreme Court judgment the Supreme Court judgment says that the state guard no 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 this is a legend I am talking on the legislative competence I am talking on the legislative sir sir rule 72 says if a motion to leave the introduce the bill is opposed the speaker if things fit after permitting the brief statement from the member who opposes the bill the motion and the member who moved the motion may without further debate put to the motion provided that where the motion is opposed on the ground that will initiate the legislation outside the legislative competence of the house the speaker may permit the full discussion sir it doesn't it is it now it is it if parliament is fully competent to pass this bill if they want to talk on the merit let them discuss when there is a consideration and passing sir okay second point is it is overriding the Supreme Court judgment at 11 May 2023 the Supreme Court judgment is very clear the Delhi state government is having absolute power administrative as well as the legislative supremacy is with the state government of Delhi the intent of this bill is to override the the Supreme Court so that the third point third point third point that that please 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 why you are having a third point third point two thirty nine yeah yeah sir through two thirty nine yeah yeah close seven of Constitution of India sir so far the last 30 years of Indian in Indian experience so far the close seven two three nine yeah a article of the Constitution has not been invoked here in the preamble if you go to see there are two pages of preamble in preamble very very valid point sir in preamble nowhere it is stated that why close seven two thirty nine yeah yeah he is invoked he's not being stated in the preamble is incomplete the bill in introducing speakers speakers sir my shukur guzaur amare my my shukur guzaur where opposition opposition leader to a position leader ka you would have the violence to be सर मैं इसलिए अपोस कर रहा हूं कि ये आर्टिकल 123 का वाइलेशन है एक सिंपल बिल से आप समीधान कमेंट नहीं कर सकते तीसरा ये theory of separation of powers का वाइलेशन है चोहता ये है कि सर सुप्रीम कोट का चार जुलाई 2018 का पांच जजिस का जज्जमेंट है तो इसलिए मैं ये कहता हूं कि ये इस हाउस को legislative competence नहीं है इसलिए मैं इस बिल की मुकालिफत कर रहा हूं अब जबके हमारी लीडर ऑपोजिशन ने अलाउग कर दिया बगर पदान मं इस बदे लिए उन्हें अब्स अब्सक्त मैं कमान इवक टू बपोज ये नशनल का पितल सब्सक्राइब गिजिए अजिए नेजिए वैंड मैं वें लूट ट्सून जबीख थे बीडिए लीड वीडिए पर आफ जूब आपने इस बिलीजिए वे लेजिए लेजिए लि इनने पास्टे जज्जमेंट इन C.A. No. 2357 of 2017 on 11th May 2023 in the matter of government of N.C.T. of Delhi versus Union of India. Now to overwrite the Supreme Court judgment the government has brought forward a bill. This is totally autocratic. It abrogates. Sir, I want to say that this is total abrogation of the legislative committee. power of the union capital territory of Delhi under article 239. A.A. of the constitution. अल्ण आपको प्रयाप मुका दूगा. चलाओ सदर. पूरा सबको मुका देंगे. अध्यक्स बहुत है ये बिल ये बिल पुरी तरीके से गहर कानूनी है. ये पूरी तरीके से गहर कानूनी है. आपको भी पता है पेट 772 और कॉलन शक्दर प्राक्टिस और प्रोस्टीजर और पार्लिमेंट पहले. ये संसद है और संसद में बोलते समय हर शब्द का उच्चारण ठीक होना ची. हमारे गोरोगोगोई जी उपनेता हैं, वो बोलते हैं, आपको भी पता है. अगर मुझे पता होता, तो मैं इस बिलकुल इंट्रोड्यूस ही नहीं करता है. मुझे पता होता, तो मैं बिलकुल इंट्रोड्यूस कैसे करता है, आप तो सीट पर आपती पिदा करने हैं, कि मुझे पता है, मुझे पता होता, तो मैं इंट्रोड्यूस कैसे बिलता है, तो बहुत बड़ा विश्य हो जाएगा. इन शब्दों को वापस लो, ऐसे चलिए कि यह जो बेल है substantive policy नहीं है और यह जो कॉल अंशक्दर का लिखा है कि when a leave of house to the moving of a motion has been granted no substantive motion on policy matter is to be brought before the house by the government till the motion of no confidence has been disposed of motion of this confidence has not been disposed of this is a substantive policy it is illegal it will be challenged and this has no merit sir abroling DJ thank you sir I too would like to oppose the introduction under rule 72 of the rules of procedure and particularly on the issue of legislative competence I have four brief points sir first the bill violates the defining feature of a federal democracy the division of power it undermines the Delhi legislative assembly and the Delhi government and by trying to supersede the supreme court's decision on the matter the union government appears to undermine the constitutional principle of federalism number two sir just four quick points Sankship Mewoda number two the bill infringes the principle of representative democracy which is a basic feature of the constitution the legislators are accountable to the electorate the electorate must have a say in who governs them if the Delhi government is not able to control and hold to account the officers the fact is that it's a it's their responsibility the legislature cannot be fulfilled the principle of collective responsibility extends to the responsibility of the government for its own officers you cannot give bureaucrats the authority that belongs to elect before you sir sir before you sir actually the government is day by day going integrity that is what everybody feels here sir ever since the first no kind of motion has been has brought in to this house in 1956 there is no such precedence to discuss any motion before the discussion of the discussion of before the discussion of no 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 the supreme court has already the supreme court has already proclaimed honorable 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 speaker sir there are some very very erudite members of parliament here who know the law well i'm surprised that when legislative competence is being discussed under article 70 under rule 72 proviso that there is no advertence at all to the actual supreme court judgment or the order which the supreme court has passed a speaking order of seven pages the supreme court has passed in the writ petition filed by the state of Delhi against union of india india now kindly see what the supreme court in para 95 has said it concludes about legislative competence please understand the court says however if parliament enacts a law granting executive power on any subject which is within the domain of nctd the executive power of the lg shall be modified to the extent as provided in that law government has brought out a law now pursuant to a supreme court empowering it so how can you challenge executive legislative legislative competence is there okay mani agaraman tiji जो मुद्दे संसदों के संसद के नियमों के अनुसार उठाए गए मैं इसकी स्पष्टता इस महान सदन के सामने करना चाहता हूं मानने अद्रशी 249 का का और का के अंतरगत था इसमें पर्ष्ट उल्लेख है संविदान में कि उपकंड का की किसी बात से संग राज्य सेत्रय या किसी भी भाग के लिए किसी भी विशय के संबन में इस संविदान के अधीन विधी बनाने की संसक्र की सक्ति का अलपी करन नहीं हो सकता इसका मतलब है हमारे संविदान ने इस सदन को संपूर सक्ता दी है कि दिल्ली राज्य के लिए किसी भी कानून को लेकर आने थी दूसरा मुद्दा उठाय गया सुप्रिम कोड के जज्जमेंट का जो हमारे मान्य सांशत बीजे डी के बताया सर्वोच नाराय न्यायले के पेरा छे जज्जमेंट के पेरा छे पचानवे और पेरा एकसो चौसट एप इसके सबन में सर्वोच नायले ने इस पच तिया है कि संसत दिल्ली संग राज्यर चेतर के लिए कोई भी कानून बना सकता है अता ये सारे तो अब्जेक्शन लिए गए हैं वो राद्वितिक है इसका कोई संवेदानिक आदार नहीं है संसत के नियमों के आदार पर भी इसका कोई आदार नहीं कमता है इसलिए इस बिल्ल को संसत के सामने पेस करने की अनुमती दी जाए मानने सदर्शे मैं आपको फिर के रहा हूं आपको प्रयात्यों का दिया आपका ये वियार उचित नहीं है मैं फिर बता रहा हूं आपको देश पूरा देख रहा है आप संसत के अंदर इस तरीके का वियार करते हैं आपे ये उचीत नहीं है कि अब क्रस्टीफ कि मिधय को पुरेस्थावित करने के अनुमती प्राओन की जाएं जो सदर्शे सद्गे निरो जो सदर्धे में में काइन मेरे मत्तीफ फ्रामत्शा ओया माने मंतीजी विधय को पूरेस्थापिद करें स्रीन नित्यानंद्राय, मैं विद्याक पुरा स्थापित करता हूँ